Hello and welcome to our series on Hindi to English vocabulary. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला वर्ड है मृत्यु से संबंधित होने के कारण अप्रिय और डरावना। कोई भी चीज़ देखिए जो मौत से रिलेट करती है वो कई बार भयंकर या डरावनी लगती है देखने में, तो उसके लिए जो इंग्लिश में वर्ड होगा वो होगा मैकेबरा, राइट। अब इससे रिलेटेड सिनोनिम्स देखते हैं तो वो होंगे ग्रूसम, ग्रिजली, ग्रिम या ग्रोटेस्क। अब इसका एक सेंटेंस में यूसेज देखते हैं। Police have made a macabre discovery, ठीक है। अब इसका मतलब ये हुआ कि पुलिस ने एक बहुत ही भयंकर खोज की या डरावनी खोज की। चलिए दूसरा देखते हैं, दोषी व्यक्ति को पकड़ना या हिरासत में लेना। इसके लिए जो इंग्लिश में आप वर्ड यूज करोगे वो होगा Nab, राइट। और Nab एक वर्ब होती है तो इसलिए इसके कई सारे फॉर्म हो सकते हैं, first form, third form, second form या थर्ड फॉर्म। तो इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स है वो है कैच, कैप्चर, एप्रीहेंड, अरेस्ट या सीज। ओके, अब देखिए इसका सेंटेंस में यूसेज देखते हैं। तो the police nabbed the criminal yesterday. Okay, तो यहाँ पे वर्ब का हमने सेकंड फॉर्म यूज किया है, तो इसका मतलब ये हुआ कि पुलिस ने एक बदमाश को कल हिरासत में लिया था, राइट। अब देखते हैं बेवकूफ़ या मूर्ख। इसके लिए आप इंग्लिश में क्या बोलोगे? Oaf, राइट। क्या बोलोगे? Oaf. देखिए अब इसके सिनोनिम्स होंगे इडियट, स्टूपिड, हाफ विट या इम्बेसाइल। अब इसका सेंटेंस में यूसेज देखते हैं। तो सेंटेंस में यूसेज है Rajpal Yadav acted as an oaf in the movie Bhool Bhulaiyaa, जिसका मतलब हुआ कि राजपाल यादव ने भूल भुलैया मूवी में एक बेवकूफ़ या मूर्ख का किरदार निभाया था। ओके, चलिए नेक्स्ट है चलने, दौड़ने या कुछ घटित होने की जो गति होती है या जिसे आप चाल बोलते हो हिंदी में, उसके लिए इंग्लिश में आप क्या वर्ड यूज करोगे? पेस। ओके, अब इससे रिलेटेड सिनोनिम्स देखते हैं। सिनोनिम्स हो जाएंगे रेट, स्पीड, स्ट्राइड, ट्रेड या वॉक। ओके, तो चाल को आप इंग्लिश में क्या बोलोगे? पेस। अब इससे रिलेटेड एक एग्जांपल देखते हैं। We have to quicken our pace, जिसका मतलब हुआ कि हमें अपनी चाल को तेज करना पड़ेगा। ओके, चलिए हैसियत से या के रूप में। देखिए कई बार हम ऐसे बोलते हैं ना, इस तरह का सेंटेंस बोलते हैं कि किसकी हैसियत से आप ये काम कर रहे हो, तो उसके लिए जो इंग्लिश में वर्ड होगा वो होगा Qua. ओके, क्या होगा? Qua. अब इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? एज या लाइक। ठीक है, तो इसके रिलेटेड एग्जाम्पल देखते हैं। The soldier acted qua soldier not as a human being. इसका मतलब ये हुआ कि एक सिपाही ने एक सिपाही के रूप में मतलब बोल सकते हो कि काम किया, ना कि एक इंसान की तरह। ओके, चलिए, यहूदियों या धार्मिक गुरु, ठीक है। देखिए धार्मिक गुरु स्पेशली जो यहूदियों के जो धार्मिक गुरु होते हैं, यहूदियों को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ज्यूज, ठीक है। तो उनके धार्मिक ग्रुप को हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे? रेबाय। ओके, क्या बोलेंगे? रेबाय। हिंदी में से रब्बी भी बोलते हैं, ओके, इंग्लिश में से रेबाई बोलेंगे। अब देखिए इसके जो सिनोनिम्स होंगे वो क्या हो जाएंगे? मास्टर या फिर टीचर। ओके, अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल हो जाएगा my uncle Gabriel the rabbi just barely escaped being shot. ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि मेरे अंकल गेब्रियल जो कि एक धार्मिक गुरु हैं वो गोली से आ, बचे, ठीक है, गोली लगने से बचे, ठीक है। तो इस तरीके से। उसके बाद कुछ धर्मों, कुछ धर्मों में साप्ताहिक विश्राम और ईश्वर प्रार्थना का दिन, जैसे कि क्रिश्चियन में रविवार होता है, ज्यूज में सैटरडे होता है, ये दोनों ही दिन छुट्टी के दिन होते हैं ताकि ईश्वर के लिए प्रार्थना की जा सके, ईश्वर प्रार्थना की जा सके, ठीक है, या प्रेयर की जा सके। तो ऐसे दिन को क्या बोला जाता है? सैबात बोला जाता है, ठीक है, जिसे आप विश्राम का दिन भी बोलते हो हिंदी में। तो इसके सिनोनिम्स होंगे day of rest, right, weekend, Sunday या सैटरडे, क्योंकि संडे और सैटरडे को छुट्टी रहती है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड एक यूसेज देखते हैं, no work could be done on the Sabbath, जिसका मतलब ये हुआ कि छुट्टी वाले दिन या विश्राम के दिन कोई भी काम नहीं किया जा सकता। ओके, तो गाइस आज के वीडियो में बस इतने ही वोकेबलरी। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।